हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूँ Physics Gyaan mukesh nayak चैनल पर। बच्चों, हमारे जो क्वेश्चन बैंक है उस क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी पहले chapter rotational dynamics, mechanical properties of fluid, KTG and radiations, उसके बाद में थर्मोडायनामिक्स चौथा चैप्टर, ऑक्सिलेशन, उसके बाद में सुपरपोजिशन वेव्स और बाद में Wave Optics, ये हमारा चैप्टर चालू है। इसके बाद में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाने वाला हूं, करंट इलेक्ट्रिसिटी ऑलरेडी दिया है, मैग्नेटिक मटेरियल, ईएमआई दिया वाला है, electromagnetic induction, dual nature of radiation. मतलब भैया हमारे 12 चैप्टर कवर हो चुके हैं अभी तक। इसलिए आप लोगों को क्या है, बच्चे बहुत सारे नेगेटिव थिंकिंग में आ गए, उनको लगता है यार हमारी एग्जाम नहीं होगी तो फालतू में पढ़ाई हमारी वेस्टेज जाने वाली है। मैं सभी को, सभी बच्चे को एक मैसेज देना चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से कि आपकी एग्जाम पोस्टपोन हो, कुछ भी हो, लेकिन आप लोगों को एग्जाम देना ही पड़ेगा। नंबर एक, अगर समझो फॉर एग्जांपल इंटरनल असेसमेंट कुछ आता है, समझो कोरोना बहुत ज्यादा बढ़ता है तो हो सकता है कुछ चेंजेस होने के चांसेस ऐसे आपको लगता है, तो भी भैया ये पढ़ाई आपको mht cet, NEET जैसे एग्जाम, जेईई जैसे एग्जाम को आपको बहुत बड़ा बूस्टअप मिल सकता है। क्योंकि भैया आपके अगर कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तो आप लोग वहां कुछ नहीं कर सकते। आपको पता होना चाहिए mht cet में एज इट इज बुक की लाइन टू लाइन आपको याद होना चाहिए, पता होना चाहिए, तो ही हम लोग सीईटी में अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हो। तो इसलिए बच्चों मैं सभी को गुजारिश कर रहा हूं, मतलब मुझे कैसे पता लग रहा है, देखो हम लोग पहले काम करते थे जब एग्जाम पोस्टपोन होने के पहले तो वीडियो बच्चे देखते थे, कमेंट करते थे, पढ़ाई करते थे, बोलते थे हाँ सर ये चीज मुझे समझ में नहीं आई, ये आ गई है, बताते थे। लेकिन फिलहाल में 12 तारीख से मैं देख पा रहा हूं फिलहाल में बच्चे बहुत सारे डिमोटिवेट हो चुके हैं, बच्चों को लग रहा है यार एग्जाम होगी नहीं होगी, इसलिए पढ़ाई करना छोड़ देते हैं। तो मैं सभी बच्चों को दोबारा इस वीडियो के माध्यम से सभी को एक एनर्जी के थ्रू बता रहा हूं कि आप लोग अपने पढ़ाई पे ध्यान दें। बाकी चीजें देखो, घर पे बैठे वाले घर पे बैठे बैठे क्या करने वाले मुझे बताओ भैया, पढ़ाई तो करो कम से कम। क्या टीवी देख के क्या फायदा, क्या मिलने क्या वाला है, आईपीएल देखने से कुछ आपका स्कोर बढ़ने वाला है? मेरी बात समझ में आती है बच्चों? तो चलो मैं ज्यादा डिस्कशन नहीं करूंगा यहाँ पे, सीधी बात है, नो बकवास। चलो Wave Optics के Question Bank Solution के MCQs and very short answer आज के वीडियोस में मुझे कवर करना है। आपको पता है भैया मैं चार सेक्शन करता हूं, सेक्शन ए बी सी डी, क्योंकि हमारे यहाँ पे एक मार्क के क्वेश्चन, दो मार्क के, तीन मार्क के, चार, ऐसे चार सेक्शन किए गए वाले हैं। क्वेश्चन बैंक में भी उस तरीके से मैं कवर करने की कोशिश करते रहता हूं। सबसे पहले सवाल आपके रहा स्क्रीन पे ये, व्हेन लाइट ट्रैवल फ्रॉम, ये तो पहले सबसे पहले रिड्यूस सिलेबस का क्वेश्चन है, इसलिए आपको करना है नहीं करना आपकी मर्जी भैया, ठीक है। Optically rare medium to optically denser medium, then speed decreases because change in the wavelength भैया। क्योंकि भैया ऑप्टिकल रेयर मीडियम में आपको पता है कोई लाइट आ रही है, जुम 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 आ रही है, कुछ मीडियम आ गया तो यहाँ पे ऑप्टिकल पाथ होता है, पता ना, ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस होता है। इसका कारण क्या है कि डेंसर मीडियम में जाने से आपकी स्पीड डिक्रीज होगी, क्योंकि भैया आपकी जो वेवलेंथ है, ये वेवलेंथ है, इसको वेवलेंथ कहते हैं, पता है ना, इसको वेवलेंथ, ये वेवलेंथ जो है ये देखो फ्रीक्वेंसी तो सेम होगी भैया, ओनली वेवलेंथ चेंज होती है, और वेवलेंथ चेंज होने से हमारा यहाँ पे स्पीड डिक्रीज होने से चेंज क्या होती है, तो वेवलेंथ होती है चेंज। बात समझ में आ रही? क्योंकि v is equal to n lambda और c is equal to nu lambda, ऐसे फार्मूले लिख सकते हैं, ये साउंड के लिए और ये हमारे लाइट ऑफ स्पीड के लिए फार्मूला। तो देखो ये तो कांस्टेंट है, तो ये स्पीड चेंज हो रही है किसके कारण भैया, लैम्बडा के कारण, तो ये पता होना चाहिए। न्यू इज द फ्रीक्वेंसी है, nu lambda is the wavelength है, c is the speed of the light. Got it? Next सवाल है आपके लिए भैया, देखो लाइट ऑफ वेवलेंथ, देखो यहां पे हमारे साथ लाइट की वेवलेंथ दी गई है, ठीक है, यहां पे वेवलेंथ है लैम्बडा इज इक्वल टू भैया 5000 एंगस्ट्रॉन्ग यूनिट, इसको एंगस्ट्रॉन्ग यूनिट ऐसा लिखा जाता है। आप लोग इसको मीटर में करना चाहते हो तो 5000 ten raise to minus ten metre, मैं इसको पॉइंट शिफ्ट करते हुए five into ten raise to minus seven, तीन से शिफ्ट कर रहा हूं, एक दो तीन, एंगस्ट्रॉन्ग यूनिट वेवलेंथ है। ओके सर, कोई प्रॉब्लम नहीं। Fall on the plane reflecting surface, कोई एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस है भैया, जैसे ये इस पे आके फॉल हो गई है, then the frequency of reflecting light, तो इसकी रिफ्लेक्ट जब होगी ऐसे तब इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी न्यू, ये बताना है। हमारे पास फार्मूला होता है c is equal to nu lambda, भैया न्यू निकालना है तो c by lambda. C is the speed, speed of the light सभी दुनिया को पता है three into ten raise to eight metre प्रति सेकंड, याद है ना, ये चीजें याद होनी बहुत बहुत जरूरी है। तो स्पीड ऑफ द लाइट है मेरे पास three into ten raise to eight divided by lambda है मेरे पास five into ten raise to minus seven, तो nu is equal to three into ten raise to fifteen by five. बात समझ में आ रही भैया कैसे हो गया? ये ऊपर गए माइनस सेवन प्लस सेवन होते, सेवन प्लस एट होते हैं फिफ्टीन, ओके। तो न्यू इज इक्वल टू, यहां पे मैं इसको थर्टी कर रहा हूं, टेन रेस टू फोर्टीन करूंगा, क्यों भैया? क्योंकि इससे डिविजिबल नंबर अच्छा लगेगा, बाकी दूसरा कुछ नहीं करना है तो डायरेक्ट भी कर सकते थे। फाइव सिक्स मतलब सिक्स ये ten raise to fourteen frequency का यूनिट होता है हर्ट्ज। तो ये आप लोगों को ये वेव्स आ गई, इंसिडेंट होगी और रिफ्लेक्ट होने के बाद उसकी जो फ्रीक्वेंसी है भैया वो है six into ten raise to fourteen hertz, इतनी फ्रीक्वेंसी हम लोगों को मिली है। गॉट इट? बढ़ना आगे, सिंपल सिंपल क्वेश्चन से ज्यादा हार्ड क्वेश्चंस नहीं होते हैं। चलो नेक्स्ट हमारे पास जो एमसीक्यूज है भैया वो है थर्ड नंबर का, उसकी तरफ बढ़ते हैं। Light follow the wave nature because, देखो लाइट फॉलो जो करती ना वो इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस का नेचर फॉलो करती है। हम लोग interference and diffraction wave optics में पढ़ते हैं, है ना। तो वही है, लाइट एग्जिबिट द फेनोमेना, कौन सा फेनोमेना है तो वो इंटरफेरेंस फेनोमेना को यहां पे वो क्या करती, फॉलोज करती है। What it, दो वेव्स का मिलना इसको इंटरफेरेंस कहते हैं। इसी से हम लोग कंस्ट्रक्टिव एंड डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में ब्राइट पॉइंट हम लोगों को दिखाई देता स्क्रीन पे, और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में यहां पे डार्क पॉइंट दिखता है, पता है हम लोगों को, है ना। फोर्थ नंबर पे यहां पे Young double slit experiment is carried out using the green, red, blue light, one color at a time. The fringe width recorded are WG, मतलब width, fringe width बोलते हैं इसको, green fringe width of the red, fringe width of the blue respectively. Then क्या आंसर मिलेगा? सबसे पहले भैया आप लोगों को यहां पे सेवन कलर पता होना चाहिए, विबगॉर है ना, आपको पता होना चाहिए। यहां पे अगर आप लोग प्रिज्म रखते हो तो प्रिज्म रखने के बाद ये व्हाइट लाइट आती है, तो इसमें से जब भी ये होता है तो आपको पता है कि ये क्या होता है क्या नहीं है। मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा अभी, ठीक है। ये रेड होता है तो V I B G Y O R, सात कलर है, है ना। तो रेड कलर की यहां पे सबसे ज्यादा वेवलेंथ होती है और वायलेट की सबसे कम है, ये आपको पता है मेरे ख्याल से। डैश डैश करके वी लिख दो, मतलब violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, सही है ना। तो सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसकी होती है? तो लैम्बडा आर की, ठीक है। अब मुझे बताओ सबसे ज्यादा इधर जैसे जैसे आओगे कम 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 हो, सबसे कम है, तो इस तरफ से जाते हैं हम लोग, तो सबसे पहले रेड की ज्यादा थी, रेड है इसमें, बाद में ब्लू की देखो, देखो रेड है सात नंबर पे, ब्लू है भैया यहां पे तीन नंबर पे, ठीक है। आ, पहले ग्रीन नहीं, कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। अच्छा हाँ, ग्रीन है मेरे ख्याल से चार नंबर पे, ये देखो, मतलब सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसकी होगी, रेड की, ठीक है, उससे कम किसकी होगी भैया, ये है ग्रीन की, और सबसे कम होगी भैया मेरी ये ब्लू की। मेरी बात समझ में आ रही है? सबसे ज्यादा वेवलेंथ है लैम्डा रेड की, वेवलेंथ ऑफ ग्रीन, ठीक है, इससे छोटी है लेकिन ब्लू से बड़ी है, ठीक है ना, क्योंकि ऐसे जैसे जैसे जाओगे वैसे वेवलेंथ आपकी लैम्डा बढ़ रहा है, सबसे छोटी इसकी। और फ्रिंज विड्थ का और वेवलेंथ का रिलेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ये पता होना चाहिए। मतलब ये बड़ा है तो विड्थ जो है हमारी फ्रिंज विड्थ जो है वो रेड की सबसे ज्यादा होना चाहिए, बाद में किसकी, ग्रीन की होना चाहिए, बाद में सबसे छोटी जो है वो ब्लू की होना चाहिए। मेरे ख्याल से मैंने ये आंसर ऑलरेडी यहां पे आपके क्वेश्चन बैंक में तो दिया, लेकिन इसका एक्सप्लेनेशन इंपॉर्टेंस है भैया, गॉट it. तो ये आपको तो पता है, हम लोग तो ये इससे कलर भी हम लोग जानते हैं। चलो आगे बढ़ रहा हूं पांच नंबर पे एक सवाल पे। The path difference, phase difference नहीं, path difference between the two waves meeting at a point is 11 by 4th lambda. The phase difference between the two wave is, okay, phase difference निकालना है हम लोगों को, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे हम लोग। तो सबसे पहले यहाँ पे पांच नंबर पे सवाल पे मुझे दिया वाला है डेल एल, वो है 11 by 4 lambda, got it, समझे। अब निकालना क्या है, तो मुझे फेज डिफरेंस निकालना है, और फेज डिफरेंस के लिए फार्मूला हम लोग मेरे ख्याल से twice pi by lambda into del L लिखते हैं। याद होना चाहिए फेज डिफरेंस कैसे निकालते हैं, फेज डिफरेंस पाथ डिफरेंस, ये पाथ डिफरेंस है, ठीक है। तो ये phase difference twice pi by lambda, इसकी वैल्यू भैया 11 बाय 4 लैम्डा, लैम्डा से लैम्डा को मार दो, ये हो गया टू जा, तो यहां पे del phi is equal to ये 11, ये डिवाइडेड बाय 2 और ये पाई। ये जो आंसर होगा आपके क्वेश्चन बैंक में वो सही है, गॉट it. आपके इसमें दिया गया है क्वेश्चन बैंक में आंसर, ये एमसीक्यूज का आंसर दिया है। अब मैं एमसीक्यूज का आंसर लिखूंगा, ऑप्शन लिखूंगा यहाँ पे तो बड़ा बन जाता है, इसलिए नहीं लिखता हूं, क्योंकि भैया हम लोगों को बहुत मेहनत करना पड़ती है। एक बार पूरा लिख के लिखना यहाँ पे क्वेश्चंस, बाद में आपको समझा के देना है, तो सोच लो भैया। तो इसलिए आप भी थोड़ी सी मेहनत करो, हम लोग आपके लिए मेहनत करने के लिए तैयार है, क्या आप करने के लिए तैयार हो? कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलो आगे बढ़ते हैं।
Which of the following cannot produce the two coherent sources? ऐसा कौन सा है? ओनली प्रिज्म है भैया, टू कोहेरेंट सोर्सेस नहीं तैयार करता। जब भी प्रिज्म में क्या काम है, प्रिज्म में जब कोई लाइट आती है तो लाइट को यहां पे आप लोगों को पता है वो क्या करता है कि वी और आर ये सेवन कलर को डिफरेंस कर सकता है ओनली प्रिज्म का। यहां पे हम लोगों को क्वेश्चन अलग है, can not produce the two coherent sources, है ना, टू कोहेरेंट सोर्सेस तैयार नहीं करना, बाकी चीजें करती है। हमारे यहाँ पे क्वेश्चन बैंक में मैं पढ़ के दिखाऊंगा आपको। देखो यहाँ पे लॉयड मिरर पढ़ा होगा आपने, वहां पे भी दो सोर्सेस होते हैं, फ्रेस्नेल बाय प्रिज्म में होते हैं, यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, है ना, टू कोहेरेंट सोर्सेस होते हैं। आपको इसकी कंडीशन में ही दिया गया है, ठीक है ना, तो ये आपको होगा। Got it. नेक्स्ट है भैया, जिन बच्चों को दिखाई नहीं दे रहा हो, मैं एक बार चेकआउट करता हूं, क्या दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा है मेरे ख्याल से यहाँ पे, तो, तो भी नीचे करता हूं थोड़ा सा। यहाँ पे सीधी डिफाइन ये किसी की डिफाइन दिवाली। देखो जब भी कोई समझो फॉर एग्जांपल कोई ऑब्स्ट्रकल लिया मैंने, ठीक है, और इस ऑब्स्ट्रकल को अगर यहाँ पे स्क्रीन रखूं, लाइट आती है तो लाइट ऐसे बेंड होती है, ऐसे ऐसे आने के बाद ऐसे, मतलब एक्चुअल में यहाँ पे अंधेरा होना चाहिए था, यहाँ पे अंधेरा होना चाहिए था, लेकिन लाइट कॉर्नर पे जो एजेस होती है वहां पे कॉर्नर पे बेंड होगी जो शैडो रीजन में घुस जाती है। <laughs> इसी को हम लोग डिफ्रैक्शन कहते हैं भैया। क्या कहते हैं? डिफ्रैक्शन। मतलब जैसे कि हम लोग नहीं क्या मॉर्निंग में उठने के बाद अगर आपके हिल स्टेशन हो तो देखो सन तो दिखाई नहीं देता है, लेकिन लाइट सब तरफ उजाला दिखाई देता है, दिखाई देता है ना। हम लोग देखते हैं मॉर्निंग सेशन में कि यार दिन में हम लोग देखते हैं कि मॉर्निंग सेशन में तो सन तो दिखाई नहीं दे रहा लेकिन लाइट दिखाई दे रहा है। मतलब क्यों हो रहा है ऐसे? तो लाइट बेंड होके कॉर्नर को एजेस को जब लाइट बेंड होती है इसी को डिफ्रैक्शन कहते हैं। वही बताया, the bending of beam of light around the corner of obstacles, now then it is called the diffractions of light. यही फेनोमेना है। Got it? लास्ट क्वेश्चंस बढ़ते हैं आगे एमसीक्यूज का और खत्म करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट सवाल है, in a single slit diffraction pattern first minima obtained with the red light, okay, of wavelength 6600 angstrom unit, हाँ यूनिट एंगस्ट्रॉम है, coincide with the first maxima, some other wavelength lambda is, तो लैम्बडा क्या होगा? हमको आंसर दिया है क्वेश्चन बैंक में, लेकिन इसका मतलब समझ में आना चाहिए और सॉल्व करते आना चाहिए। चलो सबसे पहले हम एक काम करने वाले हैं यहाँ पे कि यहां सबसे पहले हम लोग फॉर काम करेंगे, फॉर मिनिमा है ना, of diffraction pattern, of diffraction pattern. क्या है फार्मूला भैया? A sine theta is equal to one into one into लिखो लैम्डा रेड बोला है उसने, मैं नहीं बोल रहा हूं भैया, देखो विद द रेड है ना। सेम फॉर मैक्सिमा के लिए, maxima of diffraction pattern, of diffraction pattern, ठीक है। क्या इसके लिए ए साइन थीटा, यहां पे फर्स्ट मैक्सिमम के लिए क्या लिखोगे? Three by two lambda red, सही है ना भैया? थ्री बाई टू ही लिखते ना हम लोग, ये पता होना चाहिए। ओके, बहुत बढ़िया। हम लोग ने क्या उसको बाद में कॉन्साइड कर दिया, अच्छी बात है सर। तो एक काम कर सकते हैं क्या, क्या सर, कि यहां पे हम लोग जो यहां पे रेड लिखने की जरूरत नहीं है, बाद में बताया ना उन्होंने, हाँ ठीक है। तो ए साइन थीटा की लैम्डा वैल्यू डाल सकते हैं, हाँ सर देखो ये लैम्डा कॉन्साइड होने के बाद की बात कर रहा हूं, three by two lambda red, ठीक है। मुझे लैम्डा रेड निकालना है तो क्या होगा, ये टू बाई थ्री लैम्डा, बात समझ में आ रही है, समझे? तो lambda red two by three, lambda की वैल्यू है क्या, हाँ ये six six zero zero two जा टू जा जीरो जीरो, मतलब lambda red is equal to two multiply two two zero zero, multiplication सबको आता होगा, तो ये होगा फोर फोर डबल जीरो, और ये एंगस्ट्रॉम यूनिट में दिया है, ठीक है। तो ये first maximum some other the wavelength lambda then its, तो हम लोगों ने लैम्डा रेड का निकालना है, ये फोर फोर यहां पे जीरो जीरो एंगस्ट्रॉम यूनिट। तो ये थे एमसीक्यूज, हम लोग देखने वाले वेरी शॉर्ट आंसर, इसको शॉर्ट कर निकालना ही, आगे बढ़ते हैं। चलो नेक्स्ट वन लाइन क्वेश्चन से बच्चों, बहुत इजी होते हैं, इसमें ज्यादा हार्ड नहीं होते, थोड़ा कॉन्सेप्ट अच्छा होना चाहिए। मुझे बताओ जो सन से जो लाइट आ रही है, ठीक है, अब वो इन्फिनाइट डिस्टेंस पे कोई भी लाइन रही तो वो पैरेलल में दिखाई देती है हम लोगों को, भले वो स्फेरिकल हो कुछ भी हो, लेकिन जैसे कि हम लोगों को ये लाइट ऐसी सीधी आई वाली दिखती है, और इस लाइन को हम लोग प्लेन वेव फ्रंट ऐसे कहते हैं। पहले क्वेश्चन का सवाल वही है भैया, what is the shape of wave front earth sunlight. Earth sunlight भले आपको दिख रही होगी कि यहां से ऐसे निकल गई, ऐसे निकल गई, ऐसे निकल गई, ऐसे, लेकिन ये बहुत दूर से आ रही है, तब हम लोगों को अर्थ सरफेस पे ये सीधी लाइन दिखाई देती है, इसी को हम लोग प्लेन वेव फ्रंट कहते हैं। गॉट इट? पहला क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट है, in Young double slit experiment if there is the no initial path difference between the light from two slit, a point on the screen corresponding to the fifth minima, what is the path difference? हम लोगों को पाथ डिफरेंस निकालना है। बहुत इजी और सिंपल तरीके से सवाल पूछा है हम लोगों को। यहाँ पे n is equal to 5 दिया गया है और डेलियल मुझे लगता है कि पाथ डिफरेंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग, twice n minus one lambda by two, ये पाथ डिफरेंस के लिए फार्मूला हम लोगों को बताया गया है कि what is the path difference निकालो। सिंपल क्वेश्चन है, path difference is equal to 2, यहाँ पे 5 माइनस 1 लैम्डा बाई 2, तो del L is equal to 10 minus 1 lambda by 2, del L is equal to 9, ठीक है, 10 में से 1 गया, लैम्डा बाई 2। तो ये है पाथ डिफरेंस, समझे? सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा हार्ड नहीं है। फार्मूले याद होना, अगर फार्मूले दुआ में याद नहीं है तो याद करो भैया, नहीं तो वाट लगेगी। Got it? चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। देखो क्वेश्चन है, टू कोहेरेंट सोर्सेस है, कितने? दो कोहेरेंट सोर्सेस है, whose the intensity is the ratio, उसके इंटेंसिटी का रेशियो दिया वाला भैया I one, देखो 3 नंबर का question, I one is to I two पच्चीस इज टू वन, मतलब I one by I two का रेशियो है ये हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट है भैया, calculate the ratio of amplitude of light, है ना, वेव कमिंग फ्रॉम द, मतलब भैया intensity is directly proportional square of amplitude, ये रिलेशन पता होना चाहिए। इंटेंसिटी किस पे डिपेंड है, तो स्क्वायर ऑफ एम्पलीट्यूड पे डिपेंड है। चलो तो रख देते हैं भैया I one by I two, I one I two, यहाँ पे ए वन बाय ए टू का स्क्वायर, मुझे लगता है ए वन ए टू निकालना है तो ये रूट में लिख सकते हैं I one by I two, तो इसका जो रूट है भैया पच्चीस बाई वन का, हम लोगों को सभी को पता है फाइव बाई वन है, इसलिए A one is to A two is equal to five is to one, ये आंसर होना चाहिए था इसका। Got it? बाद में नेक्स्ट हम लोग और भी क्वेश्चन देखेंगे, स्क्रीनशॉट निकालना है फटाक से, लास्ट और फास्ट करेंगे क्योंकि वेरी शॉर्ट आंसर साथ ही है भैया, खत्म करेंगे उसको। चलो, why two light source must be equal intensity, question देखो क्या बोल रहा है, why two source must be equal intensity.
क्यों इंटेंसिटी मस्ट बी इक्वल होना चाहिए to obtain the well defined interference pattern, क्योंकि भैया इससे आप लोगों को इंटरफेरेंस पैटर्न क्लियर कट दिखाई देना चाहिए। मतलब इस स्क्रीन पे यहां पे डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट ऐसे देखो, ये ब्राइट है समझो, ये डार्क होना चाहिए, ब्राइट होना चाहिए, है ना, ये डार्क ये ब्राइट, ये फ्रिंजेस दिखने चाहिए क्लियर कट, ठीक है। इसलिए भैया हम लोगों को जो भी two light source must be equal intensity होती है, क्योंकि उसमें हम लोगों को इंटरफेरेंस पैटर्न क्लियर कट दिखना चाहिए, कॉन्ट्रास्ट नहीं होना चाहिए किसका, ब्राइट एंड डार्क फ्रिंजेस का, ठीक है। तो इसलिए भैया हम लोग इसकी जो इंटेंसिटी है मस्ट बी इक्वल टू रखते हैं। देखो यहां पे this is because only the intensity two light source are equal intensity रखते हैं ऑफ डार्क फ्रिंजेस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहते हैं उसको, है ना, ब्राइट के लिए कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, है ना, इज जीरो होती है, and the contrast between the bright and dark fringes will be maximum. तो ये क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। There given well define the interference. ये इंटरफेरेंस समझ में आना चाहिए स्क्रीन पे, डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट। देखो हम लोग जैसे जैसे दूर जाएंगे ना वैसे यहाँ पे नहीं क्या समझ में नहीं आता, यहाँ पे बहुत क्लियर सेंट्रल ब्राइट बैंड पे वहां पे बहुत क्लियर होता है, है ना, डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट एकदम अच्छे तरह से दिखाई देंगे। जैसे कि आपको देखना भी है तो रात में लाइट जाती है ना तो टॉर्च लेंगे, तो टॉर्च देखो यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाएंगे इधर, ठीक है, यहां यहां दिखाई देंगे, इधर सॉरी इधर दिखाई देंगे, है ना। तो बीच में नहीं क्या समझ में नहीं आते हम लोगों को कि डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट कौन सा है, एकदम अच्छी तरह से इंटरफेरेंस पैटर्न यहाँ पे होना चाहिए, इसलिए हम लोग इक्वल इंटेंसिटी रखते हैं। Then what is the relation between path difference, ठीक है, एंड ऑप्टिकल, नहीं पाथ डिफरेंस ही है क्या, हाँ, optical path in the term of speed of light in vacuum, तो फेस डिफरेंस, सॉरी ये फेस डिफरेंस है W by C, W क्या ना भैया angular frequency, C is the speed of light, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और ये ऑप्टिकल पाथ है, ये इनका रिलेशन है। हम लोगों को डायरेक्टली फार्मूला पता होना चाहिए, इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी आने के चांसेस होते हैं। Then what should be the slit width to obtain the pronounce, क्या है, diffraction with the single slit illuminated by the light of wavelength. देखो to obtain the pronounce diffraction with single slit width should be in order of wavelength. कैसे, ऑर्डर ऑफ वेवलेंथ के हिसाब से होना चाहिए, बस ज्यादा मैं बताऊंगा नहीं इसके बारे में, ठीक है। तो चलो लास्ट और फास्ट एक न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं और खत्म करते हैं, क्योंकि भैया आप लोगों को अगर बहुत ही डिटेल्स में वीडियो देखना चाहते हो तो आप लोगों को मैं दोबारा रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लोग ने क्या इसके चैप्टर के वीडियोस देखो या वन शॉट देखो कम से कम। मैंने बहुत क्लियर किए वाले सब कुछ पॉइंट, मैक्सिमम कोशिश तो की है आपके हिसाब से, ठीक है। नेक्स्ट देखना है what must be the ratio of slit width, okay, and wavelength. मतलब ये कह रहे हैं सात नंबर का जो आंसर में कि ए बाय लैम्बडा चाहिए उनको, ठीक है। Single way to have the first diffraction minima. अच्छा थीटा दी वाला है 45 डिग्री और हम लोगों को ए साइन, हाँ ठीक है, साइन थीटा बोलो, ठीक है, लैम्बडा बाय ए बोलो, क्या फर्क हो रहा है, चलेगा। तो lambda by A sine 45, sine 45 कितना कितना होता है भैया, वन बाय रूट ऑफ टू, ठीक है। लेकिन मुझे रेशियो तो उल्टा पूछा है, उसको उल्टा कर दो तो ए बाय लैम्बडा, तो ये रूट ये ये, तो हम लोग लिख सकते हैं A by A, sorry A is to lambda is equal to root of two is to one, ये रेशियो मिला। तो ये थे भैया एमसीक्यूज और वेरी शॉर्ट आंसर। दो मार्क का क्वेश्चन के आपको तुरंत ही वीडियो ज्यादा कम समय में देने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन आपका सपोर्ट, आपका प्यार होना चाहिए, शेयरिंग होना चाहिए, लाइक होना चाहिए, ताकि बच्चों अरे मुझे भी बहुत मेहनत करना पड़ती है, तो इस मेहनत का मैं चाहता हूं कि सभी बच्चों को ये मेहनत पहुंच जाए, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि यूट्यूब पे कोई भी महाराष्ट्र में है कोई भी पूरा की पूरा सोल्यूशन है देंगे, एक चैप्टर, दो चैप्टर, तीन चैप्टर, पांच, पांच चैप्टर तक दिया होगा, लेकिन यहां पे इस चैनल पे बारहवां चैप्टर चालू है, पूरा सेशन खत्म कर दूंगा Question Bank Solution का। मैंने सिलेबस लिया था पूरा, देखो ए टू जेड मिलेगा आपको। नंबर दो बच्चों, उसके बाद में आप लोगों को वन शॉट पूरा दिया मैंने, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज पूरी दी वाली है। अब ये क्वेश्चन बैंक की जो बी सीरीज है वो पूरी दूंगा, मैं कोई भी काम अधूरा नहीं रखता हूं, इसलिए शेयर करना, लाइक करना, नहीं हो तो भैया चैनल को सब्सक्राइब करना है। चलो thank you and best luck for your study and your future plan.